तो सबसे पहले चलते हैं सेटिंग्स में और चल के देख लेते हैं क्या कुछ वर्जन हमारा है और हमें यहाँ पे क्या कुछ चीज़ें देखने को मिलती हैं। सबसे पहले डिवाइस की बात करें तो यहाँ पे आपको डिवाइस का नाम देखने को मिल जाता है जो कि है एक्स जीरो डबल टी। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे एक्स कैलिबर ऑफिशियल बिल्ट है, ये SuperiorOS का, और इसका कोई वर्जन वगैरह यहाँ पे इन लोगों ने अभी दिया हुआ नहीं है। वहीं आप देखें Android 11 के साथ में आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है और Android 11 के सभी features भी इस पर काम करते हैं। सिक्योरिटी पैच की बात करें तो नवंबर का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाता है जो कि 5 नवंबर का है और काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसी के अलावा आप बिल्ड डेट देख सकते हैं, 7 दिसंबर को इसको बनाया गया था, जो कि हमारा अपडेट या फिर वर्जन या फिर Custom ROM आप जो भी कहना चाहें। इसके अलावा कर्नल की बात करें तो यहाँ पे आपको एसडी कर्नल देखने को मिल जाता है। और साथ ही बात करें सेफ्टी नेट स्टेटस की तो आप देख सकते हैं बेसिक इंटीग्रिटी सक्सेस है, सीटीएस प्रोफाइल मैच भी सक्सेस है। तो इसके लिए हमें कोई भी एडिशनल चीज़ें करनी नहीं पड़ती हैं। बाय डिफॉल्ट इस रोम के अंदर हमें सभी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जिसका मतलब है कि आप अपने डिवाइस पे आराम से बैंकिंग और पेमेंट ऐप्स को भी यूज़ कर पाओगे। और आपका प्ले स्टोर में आपके जो भी नेटफ्लिक्स वगैरह की एप्लीकेशन होती थी जो आप डाउनलोड नहीं कर सकते हो डिवाइस सर्टिफिकेशन के ना होने पर, वो भी आप कर सकते हो क्योंकि आपको डिवाइस सर्टिफाइड मिलता है। डीआरएम इन्फॉर्मेशन पे एक बार एक नजर डालते हैं तो सिक्योरिटी लेवल L3 का मिलता है, यानी कि आपकी जो भी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स होंगे मोस्टली नेटफ्लिक्स या अमेजॉन प्राइम, वहां पे आप एचडी कंटेंट तो नहीं देख सकते लेकिन एसडी में जरूर उसको ब्राउज कर सकते हो। डिवाइस में आपको फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। जैसे ही मैं यहाँ पे लगाता हूँ डिवाइस हमारा अनलॉक हो जाता है, जो कि थोड़ा सा मुझे स्लो लग रहा है लेकिन काम करता है। वहीं बात करते हैं फेस अनलॉक की, तो फेस अनलॉक का ऑप्शन फिलहाल हमें इस रोम के अंदर देखने को नहीं मिलता और इसकी कमी अगर आप रेगुलर यूजर हो, आपको पसंद है इस्तेमाल करना, तो आपको कहीं ना कहीं जरूर महसूस होगी। कैमरा टू एपीआई की बात करें तो हर बार की तरह हमें इस वर्जन के अंदर भी इनेबल देखने को मिलता है। आप यहाँ देख सकते हैं हमें लेवल 3 का सपोर्ट देखने को मिलता है, यानी कि इसके साथ में गूगल कैमरा भी आप बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने टेस्ट किया है, गूगल कैमरा के सभी फीचर्स इस रोम के साथ में काफी अच्छे से काम करते हैं। RAM management की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसको काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ और इवन मैंने इस पर जब बहुत ज्यादा ऐप्स भी इस्तेमाल किए हैं तो इसकी रैम जो है वो तीन जीबी को क्रॉस नहीं की है। नॉर्मली अगर मैं हल्के फुल्के यूसेज की बात करूँ तो अभी आप देख सकते हो दो जीबी रैम मेरी इस्तेमाल हो रही है, लगभग चार जीबी रैम मेरी फ्री पड़ी हुई है, टोटल छह जीबी रैम मेरे डिवाइस में है। तो RAM management इस रोम के अंदर मुझे वाकई काफी काबिल तारीफ देखने को मिला है, काफी अच्छा है और वेल ऑप्टिमाइज्ड है, जो कि काफी ज्यादा स्मूथ इस रोम के एक्सपीरियंस को बना देता है। वेल अगर साउंड क्वालिटी की बात की जाए तो इस रोम के अंदर मुझे साउंड क्वालिटी इतनी ज्यादा अच्छी देखने को नहीं मिली थी। इसके अंदर थोड़ी ट्रैबल ज्यादा थी और बेस नहीं थी, यानी कि आवाज में ना वो मजा नहीं आ रहा था जैसा कि इस डिवाइस पे हमें आया करता है। तो उसके लिए मैंने क्या किया, एक ऑडियो फाइल है डॉल्बी वाली, उसको मैंने अपने TWRP से फ्लैश कर दिया, उसके बाद से मुझे इस डिवाइस पे काफ़ी अच्छा साउंड एक्सपीरियंस भी देखने को मिल रहा है। पहले वो चीज़ थोड़ी सी मिसिंग थी इसके अंदर से, तो आप अगर इसको अपने डिवाइस पे ट्राई करना चाहते हो तो फाइल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप उस फाइल को भी नॉर्मली अपने डिवाइस पे फ्लैश कर सकते हो। मैजिस्क वगैरह की आपको कोई ज़रूरत नहीं है उसके लिए, और आपके डिवाइस की जो भी आवाज़ होगी वो काफ़ी अच्छी मिलेगी। और अभी मैं चेक कर पा रहा हूँ मेरे डिवाइस का, चाहे आप बात करें ईयरपीस की, स्पीकर की, ब्लूटूथ हेडसेट की या फिर आप वायर्ड हेडसेट की बात करें, सभी के साथ में मुझे काफ़ी अच्छी आवाज़ सुनने को मिल रही है। एक्टिविटी की बात करते हैं तो सारी चीज़ें प्रॉपरली काम कर रही हैं, चाहे ब्लूटूथ की बात करें ब्लूटूथ अच्छे से काम करता है, मोबाइल डेटा भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, वाईफाई भी ठीक ठाक काम कर रहा है, स्ट्रेंथ भी ठीक है वाईफाई की। लेकिन एक इशू मुझे मिला है, कभी कभी क्या होता है आपका वाईफाई ना एकदम से आपको परेशान करने लगेगा, आपका डिवाइस जो है वो वाईफाई से अचानक से डिस्कनेक्ट होने लगेगा, आप उसको वापस से कनेक्ट करोगे सेटिंग्स में जाकर के, वो कुछ देर बाद में मतलब एक से दो मिनट के बाद फिर से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो ऐसी प्रॉब्लम्स आपको कई बार फेस करने को मिलेंगी। दरअसल मैं एक वेब सीरीज देख रहा था तो उसके दौरान मैंने लगभग 10 से 12 बार इसको मैनुअली कनेक्ट किया। हर बार ऐसा नहीं होता है, अभी काफ़ी टाइम से दिक्कत नहीं कर रहा पिछले एक से दो दिन से, लेकिन उससे पहले ये प्रॉब्लम मुझे वाईफाई के साथ देखने को मिली थी। साथ ही बात करते हैं यहाँ पे वॉल्टी और वाईफाई कॉलिंग की, तो दोनों काफ़ी अच्छे से काम करते हैं और दोनों का सपोर्ट आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और करियर वीडियो कॉलिंग की बात करें तो यहाँ पे आपको वो ऑप्शन मिल जाता है, काम करता है नहीं करता। दरअसल मैंने टेस्ट नहीं किया, आ, मेरे ख्याल से ना भी करता हो तो भी कोई इशू नहीं है। अब बात कर लेते हैं चार्जिंग टाइम और बैटरी बैकअप को लेकर। तो भाई देखो, चार्जिंग टाइम हमेशा की तरह जैसा मुझे मिलता है एवरेज देखने को मिला है। इसका जो कर्नल है वो ठीक ठाक काम करता है, लगभग तीन साढ़े तीन घंटे में फ़ोन फुल्ली चार्ज हो जाता है। वैसे मैं अक्सर रात को उसको चार्ज करता हूँ, इतना ज़्यादा नोटिस करता नहीं हूँ, लेकिन चार्जिंग में मुझे कोई इशू देखने को नहीं मिला है। इसी के अलावा अगर बात करते हैं बैटरी के बैकअप की, तो बैटरी बैकअप भी मुझे बाकी रोम्स की तरह ही देखने को मिला है, जिसमें एवरेज टाइम की अगर बात करें तो 10 घंटे आपका स्क्रीन ऑन टाइम आपको देखने को मिल जाता है। और कंबाइंड यूज़ की बात करें वो थोड़ा सा मुझे यहाँ पे कम देखने को मिला है। नॉर्मल रोम्स के अंदर आपका लगभग चौबीस घंटे जाया करता था, लेकिन इसके अंदर आपको 18 घंटे का ही बैकअप मिलता है। तो ये बैटरी बैकअप पहले के मुकाबले थोड़ा सा कम है इस रोम के अंदर, लेकिन बाकी सारी चीज़ें मुझे लगभग ठीक लगी हैं। और अब बात कर लेते हैं गेमिंग और हीटिंग की। तो भाई देखो, कॉल ऑफ ड्यूटीज़ पे मैंने चलाया है, ठीक से काम करता है, कोई भी परेशानी नहीं होती गेम चलाने में आज भी। और कॉल ऑफ ड्यूटी के अलावा फ्री फायर भी चलाया है, घर में छोटे बच्चे हैं वो फ्री फायर खेल लेते हैं कभी कभी डिवाइस पे, तो फ्री फायर का भी एक्सपीरियंस ठीक ठाक है। और हीटिंग की बात करें तो अभी सर्दियों का सीजन है, हीटिंग का नहीं पता चलता है, तो डिवाइस हीट तो नहीं होता है। और बाकी गर्मियाँ कभी आएंगी तब शायद हीट होने लगे, मेरे ख्याल से तब तक बहुत ज़्यादा देर हो जाएगी, डिवाइस की उम्र तीन साल हो जाएगी ऑलमोस्ट। और अब बात करते हैं कुछ एडिशनल फीचर्स की जो इस रोम के अंदर हमें देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले तो आपको फिंगरप्रिंट जेस्चर आपको देखने को मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट को आप ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो आपका नोटिफिकेशन पैनल खुल जाएगा। वैसे ही आप इसे नीचे से ऊपर की तरफ करोगे तो आपका नोटिफिकेशन पैनल बंद हो जाएगा। और यहाँ पे जब आपके नोटिफिकेशन आपको शो होंगे, जो कि अभी फिलहाल नहीं है, आप इसको लेफ्ट और राइट स्वाइप करोगे ना तो आपके नोटिफिकेशन यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, जो कि मुझे काफी इंप्रेसिव लगा। ज्यादातर रोम्स में आपको देखने को ऐसी चीजें बहुत ही कम मिलती हैं।
इसके अलावा एक दूसरी चीज की बात करें तो वहां पे आप देख सकते हो SuperiorOS के अपने वॉलपेपर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इसके अंदर काफी ज्यादा वैरायटी तो आपके पास में नहीं है, लेकिन हाँ जितने भी हैं इतने में आपका काम आराम से चल जाएगा। आपको यहाँ पे लाइट थीम मिल जाती है, डार्क थीम मिल जाती है और अलग अलग तरह के SuperiorOS के डिजाइन मिल जाते हैं। तो आप काफी सारे वॉलपेपर्स में यहाँ पे चूज भी कर सकते हो और अपना फेवरेट वॉलपेपर अपने फोन पे लगा सकते हो। बाकी रोम्स के अंदर हमें इतने ज्यादा वॉलपेपर नहीं मिलते, सिर्फ एक ही बाई डिफॉल्ट मिलता है और आप उसी को इस्तेमाल करते हो। और अब आ जाते हैं इसके सेटिंग्स वाले सेक्शन में। तो यहाँ पे देखो भाई आपको जेन पार्ट्स का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता, जो कि मतलब कुछ एडिशनल फीचर्स को अपने साथ में लेकर के आता था, तो वो हमें कुछ रोम्स में मिल जाता, कुछ में नहीं, तो इसके अंदर नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे सुपीरियर गुडीज आपको कुछ सेटिंग्स मिल जाती हैं। ध्यान देना यहाँ पे सिर्फ सेटिंग्स आपको मिलती है, कस्टमाइजेशन किसी भी तरह की नहीं मिलती। ना आप इसके अंदर फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हो, ना फॉन्ट का आप जो डिजाइन होता है वो चेंज कर सकते हो, ना ही आप क्विक टॉगल्स या फिर आइकन शेप वगैरह चेंज कर सकते हो। हाँ, एक चीज आपको मिल जाती है, आप इसके डिफॉल्ट लॉन्चर के साथ में कोई भी आइकन पैक यूज कर सकते हो, वो ये रोम सपोर्ट करती है। तो यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स देखने को मिल जाती हैं, जैसे स्टेटस बार को आप थोड़ा बहुत अगर चाहो तो अपना कस्टमाइज कर सकते हो, मतलब किस तरह के आइकन आपको रखने हैं, किस तरह का यहाँ पे आपको सिंबल्स दिखाने हैं, वो सब चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और उसी के अलावा क्विक सेटिंग्स में भी आपको मिल जाता है, लेकिन जैसा मैंने कहा यहाँ पे आपको सिर्फ ऑप्शंस मिलते हैं सेटिंग्स वाले, कस्टमाइजेशन नहीं मिलती है उतनी ज़्यादा। नेविगेशन बार आपको मिल जाते हैं, बटन्स मिल जाते हैं और आपके जेस्चर्स होते हैं जो AOSP या फिर आपके नेविगेशन जेस्चर होते हैं वो भी आपको यहीं पे देखने को मिलेंगे। अलग से नेविगेशन जेस्चर आपको सेटिंग्स में देखने को नहीं मिलेंगे। इसके अलावा लॉक स्क्रीन को आप थोड़ा बहुत कस्टमाइज कर सकते हो, पावर मेन्यू को आप कस्टमाइज कर सकते हो, नोटिफिकेशन सेटिंग्स को आप थोड़ा सा कस्टमाइज कर सकते हो और मिसलेनियस चीज़ों में भी आपको एक दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो सिर्फ आप सेटिंग्स में फेरबदल कर सकते हो, इसके अलावा आप रोम के साथ में कोई भी कलर चेंज करना, डिजाइन चेंज करना, फॉन्ट चेंज करना, ऐसी चीजें नहीं कर सकते। तो अगर आपको कोई ऐसा रोम चाहिए जो स्टॉक एंड्रॉइड के काफी ज्यादा पास और थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा सेटिंग्स के साथ में आता हो, तो SuperiorOS आपके लिए एकदम अच्छी चॉइस हो सकता है। बस यहाँ पे आपको कुछ चीजें फेस करने को मिल सकती हैं, जैसे वाईफाई वाला इशू था, ऑडियो प्रॉब्लम थी, लेकिन इनको आप फिक्स कर सकते हो। और अगर आप कस्टमाइजेशन ज्यादा पसंद करते हो तो मैं रिकमेंड करूंगा आप इस रोम के साथ में मत जाना। यहाँ पे कस्टमाइजेशन के नाम पे आपको कुछ भी नहीं मिलता है, सिर्फ कुछ सेटिंग्स ही दी जाती हैं। तो ये था SuperiorOS का रिव्यू। आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अगर आपके कोई भी फ्रेंड्स ऐसे हैं जो कस्टम रोम्स वगैरह पसंद करते हैं। और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना इन फ्यूचर ऐसे वीडियोस पाने के लिए। मिलते हैं आपसे आने वाले वीडियोस में, तब तक के लिए गुड बाय।